हाय एवरीवन, मैं Prachi Puri, स्वागत है आपका इस चैनल में। आज हम बनाएँगे Leftover Rice snacks, जो कि बहुत ही मज़ेदार सा बनकर तैयार होता है। एक बार खाएँगे ना, बार बार खाने का मन करेगा। तो चलिए फटाफट से देखते हैं इसकी रेसिपी। तो यहाँ पर Leftover Rice है मेरे पास एक कटोरी के लगभग। तो इसके अंदर हम कुछ चीज़ें और ऐड करेंगे यम्मी सा snacks बनाने के लिए। तो यहाँ पर एक कटोरी पोहा है, इसको मैंने अच्छे से धो लिया था। अगर आप पोहा ऐड ना करना चाहें तो सिर्फ राइस से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर एक कटोरी पोहा मैंने ऐड कर लिया है, अच्छे से धो लिया था, थोड़ा सॉफ्ट हो गया था वो। और यहाँ पर एक प्याज काट कर बारीक डाल दिया है मैंने, थोड़ा सा हरा धनिया, थोड़ा सा नमक अकॉर्डिंग टू your test, लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, और यहाँ पर थोड़ा सा जीरा डाला है मैंने, कूट लिया था उसे थोड़ा सा दरदरा, और लहसुन, थोड़ी सी यहाँ पर डाली है हींग, यहाँ पर डाले हैं थोड़े से करी लीव्स, और दो चम्मच मैंने यहाँ पर डाली है सूजी। सूजी डालने से बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे ये snacks. और अब मैंने डाल दिया है यहाँ पर हरी मिर्ची बारीक कटी हुई और पिज़्ज़ा सीजनिंग, थोड़े से चिली फ्लेक्स अगर आपके पास हैं तो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज़ रहने दें। और अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी बेसन। यहाँ पर तीन चम्मच मैं बेसन डालूँगी, थोड़ा सा इनको बाइंड करने के लिए। और अब हम इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और दो टाइप बना लेंगे। इसके अंदर आपको कोई भी पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप इसके अंदर एक चम्मच ऑयल डाल दें और अच्छी तरह से जैसे हम आटा गूंदते हैं उसी तरह से आप इसको इस तरह से गूंद लें, मिक्स कर लें। तो अगर आपको ज़रा सा भी लगे कि ये बाइंड नहीं हो रहा तो आप थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर सकते हैं, ज़्यादा पानी आप ना डालें। बट मैंने यहाँ पर बिल्कुल भी पानी नहीं ऐड किया।
क्योंकि चावल बने हुए थे और उनके अंदर होता ही है मॉइस्चर, तो ये अपने आप ही बाइंड हो जाता है। तो ये देखिए इस तरह से बाइंडिंग हो रही है। और अब हम हाथों को धो लेते हैं और इसके बनाते हैं snacks. और snacks बनाने के लिए आप शेप कोई भी दे सकते हैं, राउंड में भी बना सकते हैं, कोई भी शेप दे सकते हैं जैसे आप पसंद करें। तो हाथों को करें थोड़ा सा ग्रीस और मनचाही शेप में आप snacks बनाएं। तो दो तीन शेप मैं आपको बता देती हूँ। तो ये देखिए एक शेप मैंने इस तरह से बना ली है। और अगर आपके पास कुकी कटर है तो आपको मैं कुकी कटर से भी बनाकर दिखा देती हूँ। और अगर आपके पास कुकी कटर नहीं है तो आप कोई भी शेप अपनी मर्जी से इस तरह से बना सकते हैं। तो ये देखिए हार्ट शेप में मेरे पास ये कुकी कटर है। तो थोड़ा सा हाथों में मटेरियल लें और इस तरह से आप कटर को प्रेस कर दें। तो ये देखिए ये हार्ट शेप में हमारा snacks बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं आप कितना अच्छा लग रहा है ना। तो एक शेप मैं आपको और बता देती हूँ, ये मेरे पास दूसरी शेप का कुकी कटर है। तो इस तरह से हाथों में थोड़ा सा मटेरियल लें और इसको इस तरह से प्रेस कर दें तो आपकी मनचाही शेप बन जाएगी। और कटर नहीं है आपके पास तो आप हाथों से जिस तरह से मैंने पहला बनाया था वैसे भी बना सकते हैं। तो आप भी अपनी मनचाही शेप में कोई भी बना सकते हैं, कोई भी शेप दे सकते हैं इन snacks को। तो सारे हमने इस तरह से रेडी कर लिए हैं। तो इन snacks को अब हम फ्राई कर लेते हैं। तेल मैंने पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया था। और एक बार आप पहले थोड़ा सा फ्राई करने के बाद निकाल लें और फिर दोबारा से फिर इनको फ्राई करें तो वो थोड़े से क्रिस्पी हो जाते हैं। तो एक बार हम इस तरह से निकाल लेंगे हल्का फ्राई होने के बाद। तो ये देखिए, वाह जबरदस्त। तो एक बार आप हल्का फ्राई कर लें सभी snacks को।
कोई भी हम जैसे पकोड़े बनाते हैं तो एक बार आप हल्का फ्राई करके निकाल लें और जब दोबारा बनाते हैं तो वो थोड़े से क्रिस्पी हो जाते हैं। तो इसी तरह से इन snacks को भी एक बार आप हल्का फ्राई होने पर निकाल लें और फिर दोबारा फ्राई करें तो ये क्रिस्पी हो जाएंगे और बहुत ही अच्छे कलर के तैयार होंगे। तो अंदर से भी ये पूरे पक जाएंगे। तो ये देखिए यम्मी सा नाश्ता, यम्मी सा snacks, जो भी आप कहना चाहें इन्हें बनकर तैयार है। और आप भी एक बार ज़रूर बनाइए अगर आपके चावल बच गए हैं तो। वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक शेयर कर दीजिए और पहली बार चैनल पर आया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलती हूँ आपको नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।